हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। LatestStockUpdate में आपका स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं rajesh exports लिमिटेड की। दोस्तों ये स्टॉक बेसिकली अगर हम बात करें तो करीब करीब 70% टूट चुका है और यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्रीवियस सेशन में भी गिरावट देखने को मिला और 5 डेज के अंदर भी अगर आप देखें तो गिरावट ही है और 6 मंथ में भी अगर हम बात करें तो 16% से ज़्यादा यहाँ पे फॉल देखने को मिल रहा है। इसके साथ साथ 1 मंथ में भी 10% का फॉल देखने को मिल रहा है और एक साल में 34% गिरा है ये स्टॉक। तो एक तरह से अगर आप देखें तो कंटिन्यू इस स्टॉक में गिरावट जारी है और यहाँ पे बहुत लंबे समय से जो लोग यहाँ पे इन्वेस्टेड हैं उनको भी यहाँ पे एक तरह से नुकसान झेलना पड़ रहा है। यहाँ पे अगर आप देखो 5 इयर्स की बात करें तो 5 इयर्स में भी 65% यहाँ पे स्टॉक है जो टूट चुका है। अगर ऑल टाइम हाई से बात करें तो ऑल टाइम हाई से करीब करीब हम 70 टू 75% कह सकते हैं कि यह स्टॉक है जो टूटता हुआ नजर आया है। लेकिन क्या ये वापस रिकवरी करेगा या नहीं करेगा उस पर भी हम बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन यहाँ पे अभी भी इनको रिलीफ मिलने की चांसेस कम मिल रहा है। कभी वार्निंग लेटर तो कभी अलग से इन्वेस्टिगेशन इस कंपनी के ऊपर हमेशा कंटिन्यू आ रहा है। तो अगर हम बात करें rajesh exports की तो यहाँ पे बेसिकली आपको भी पता है कि गोल्ड रिफाइनरी कंपनी है बेसिकली, और यहाँ पे 2024 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो 111 एम्प्लॉइज कंपनी में काम करते हुए नजर आते हैं। 1989 में बेसिकली एक कंपनी फाउंडेड हुआ, इंडिया इसका हेडक्वार्टर है। और अगर हम बात करें तो यहाँ पे कंपनी की जो, ए, कुछ वार्निंग लेटर्स वगैरह हैं जो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अगर आप ये देखें तो सबसे पहले यहाँ पे जो एक अपडेट दिया गया है, communication receive from assistant manager SEBI, ठीक है, ये सेबी के असिस्टेंट मैनेजर की तरफ से कम्युनिकेशन रिसीव किया गया है जिसमें forensic accounting and investigation assignment to company matters. तो यहाँ पे फोरेंसिक जांच होने की संभावना बढ़ गई है दोस्तों इस कंपनी के ऊपर। तो मुझे लगता है कि इस स्टॉक पे और भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे rajesh exports की एक तरह से कह सकते हैं कि प्रॉब्लम कम होने का नाम नहीं ले रहा है। और अगर आपकी इन्वेस्टमेंट है इस कंपनी के अंदर दोस्तों तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पे वीडियो को अधिक से अधिक यहाँ पे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके चलें, जिससे कि आने वाला अपडेट आपको रेगुलर बेसिस पे भी मिलता रहे। तो दोस्तों यहाँ पे rajesh exports के अंदर अगर आपकी इन्वेस्टमेंट है और या आप फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो आप अपने फिनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर सकते हैं। मेरी तरफ से यहाँ पे किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं होगा दोस्तों। अब चलते हैं, बात करते हैं यहाँ पे rajesh एक्सपोर्ट की जो 23 नवंबर की खबर है, जिसमें यहाँ पे अलग से यहाँ पे वार्निंग लेटर इशू किया गया है इस कंपनी के एंगेस्ट में। आप देख सकते हैं यहाँ पे compliances resolve to ensure compliance all applicable provisions of the L O D R regulation in future. यहाँ पे तो यहाँ पे, अ, board has taken serious view of the matters and issue instruction to ensure proper and correct compliance. यहाँ पे एक सारी चीजें आप देख सकते हैं, पूरी खबर है, वार्निंग लेटर है यहाँ पे दिया गया, जिसमें डियर सर एंड मैम, अ, यहाँ पे reference disclosure submitted by rajesh export limited, वन मई 2024 का respect to change in management. यहाँ पे आपको अलग अलग चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो यहाँ से आप निकाल के आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं चीज़ों को। डॉक्यूमेंट में जाइएगा, यहाँ पे आपको नीचे सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। लेकिन हम पहले बात करते हैं थोड़ा सा फंडामेंटल की इस कंपनी की, जो यहाँ पे कहते हैं कि 35% गोल्ड है जो अकेले एक कंपनी पूरे वर्ल्ड में मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो एक तो बड़ा यहाँ पे एक तरह से आप देख सकते हैं कि जो बेसिकली कंपनी का बड़ा एक तरह से मार्केट प्रेजेंस है, 35% बहुत बड़ा होता है। और प्रोडक्ट पोर्टफोलियो प्रोफाइल अगर आप देखें तो यहाँ पे गोल्ड में jewellery, handmade sweet gold jewellery, cast jewellery, machine chains, ये सब सारी चीज़ें पे काम करती हुई नजर आती है। इनके खुद के एक तरह से शुभ ज्वेलर्स करके इनका एक तरह से स्टोर भी है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी दिया गया होगा शुभ ज्वेलर्स करके 82 शोरूम्स हैं इनके पास। बेसिकली अगर हम बात करें तो 60 कंट्रीज के अंदर एक्सपोर्ट करती है ये अपने गोल्ड को। तो इनका एक तरह से ऑर्डर बुक तो काफ़ी अच्छा है। Q one F Y twenty five में अगर हम देखें total order book stood approximately seventy thousand two hundred fifty crore का यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो एफ वाई ट्वेंटी टू में कम था। तो यहाँ पे ऑर्डर बुक तो अच्छे खासे हैं कंपनी के, लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे मार्केट कैप की खास करके, तो मार्केट कैप इस कंपनी का छः हज़ार आठ सौ सड़सठ करोड़ का ही है। स्मॉल कैप की कंपनी है दोस्तों। और ईपीएस देखें तो एक रुपया तीस पैसा का मात्र ईपीएस जनरेट करती है। लेकिन यहाँ पे इनके पास रिजर्व्स की बात करें तो रिजर्व्स बहुत तगड़ा कंपनी ने ऑलरेडी बना रखा है। 15,507 करोड़ का रिजर्व्स है। और यहाँ पे अगर आप देखो तो डेप्ट की बात करें मात्र 736 करोड़ का कर्ज देखने को मिलता है। डेप्ट इक्विटी ना के बराबर 0.05 का, तो ऑलमोस्ट कह सकते हैं वर्चुअली डेप्ट फ्री कंपनी है। 526 रुपया इसका है जो बुक वैल्यू है, और बुक वैल्यू की आधे प्राइस में आपको इसका share price देखने को मिल रहा है। तो ये एक तरह से अपॉर्चुनिटीज भी कह सकते हैं कि जो फंडामेंटल है उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक नजर आता है। लेकिन यहाँ पे प्लेजिंग परसेंटेज की बात करें तो ये भी जीरो परसेंट है और प्रमोटर भी यहाँ पे फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग लेके रखे हुए हैं दोस्तों। इसके साथ साथ अगर हम बात करें ग्राहम नंबर प्राइस तो एक सौ चौबीस रुपया है। एफ I S की होल्डिंग अगर हम बात करें तो 14.8 परसेंट है। डी I S की होल्डिंग की बात करें 11.1 परसेंट का देखने को मिल रहा है। तो F I S and D I S की अच्छी खासी होल्डिंग भी है इस कंपनी में। अगर हम बात करें तो पिछले कुछ टाइम से यहाँ पे जो एफ I S है यहाँ पे सेलिंग किए हैं, खास करके अगर आप देखें तो 17 परसेंट तक के यहाँ पे होल्डिंग रखती थी एफ I S 2021 में, जो यहाँ पे अपना कम करके 14.81 परसेंट कर चुकी है। डी I S almost ये भी थोड़ा सा माइनर अमाउंट में कम की है, जो यहाँ पे आपको देखने को मिल ही रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर हम प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर अपनी होल्डिंग कम करते हुए नजर नहीं आते। जहाँ तक अपनी होल्डिंग इंक्रीज किए हैं तो यहाँ पे जो होल्डिंग है पब्लिक की होल्डिंग थोड़ा सा बढ़ा, जो F I S and D I S sell की है उससे पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे इंक्रीज हुआ है दोस्तों, जो पहले 16.6 सिक्स परसेंट के करीब रहा करता था, मतलब सिक्सटीन परसेंट के करीब ही रहता था पब्लिक होल्डिंग, जो अब नाइनटीन परसेंट से ज़्यादा हो गया है। अगर हम इस कंपनी की जो एक तरह से देखें तो क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ पे कंपनी दो क्वार्टर से एक तरह से प्रॉफिट फिर से दिखा रही है। बारह करोड़ का यहाँ प्रॉफिट हुआ, फिर छियालीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ। जून में यहाँ कंपनी बारह करोड़ और सितंबर में देखें तो छियालीस करोड़ का प्रॉफिट की। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे मार्च दो हज़ार चौबीस में तो यहाँ पे लॉसेस देखने को मिला था, माइनस थर्टी टू करोड़ का लॉस यहाँ पे हुआ था। लेकिन जो कंपनी यहाँ पे इतना प्रॉफिट करती थी, तीन सौ करोड़, एक सौ करोड़ से ऊपर यहाँ पे आपको प्रॉफिट करती हुई नजर आई थी, वो यहाँ पे इनकी प्रॉफिट गिर गया है दोस्तों। और ये जब तक प्रॉफिट इंक्रीज नहीं होता, जब तक शेयर प्राइस पे आपको इंक्रीज देखने को नहीं मिलेगा। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कंपनी पहले यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेल्स करती थी, एक सौ सतासी करोड़, दो सौ अट्ठावन करोड़, दो सौ तैंतालीस करोड़, तीन सौ उनचालीस करोड़, वो सेल्स यहाँ पे थोड़ा सा कम हुआ है, दो सौ अस्सी करोड़, दो सौ चौरासी करोड़ देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे मार्जिन सबसे ज़्यादा कम हुआ है, क्योंकि मार्जिन पहले तीन तीन परसेंट और एक एक परसेंट के रखती थी कंपनी, जो मार्जिन कम हो गया तो इसकी इनकी प्रॉफिट है जो बहुत ही कम होता हुआ दिखाई दिया है। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और यहाँ पे अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करके चलें। और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। दोस्तों फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में latest news के साथ, लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ।